Hello everyone, welcome back to NCERT concept. I am ManishaGambhir and आज हम कंटिन्यू करने वाले हैं chapter 3 of science which is fibre to fabric. Previous video में हम ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं कि किस तरह से हमें वूल के फाइबर्स मिलते हैं, किन किन एनिमल से, और कैसे उन वूल फाइबर से हमें वूल थ्रेड मिलता है। आज हम करने वाले हैं कंटिन्यू, जिसमें हम silk के बारे में पढ़ेंगे कि किस तरह से हमें silk फाइबर्स मिलते हैं और कैसे उनकी प्रोसेसिंग होती है। ठीक है, डिफरेंट डिफरेंट टाइप्स के silk हमें हमारी मतलब जो है मार्केट में अवेलेबल होते हैं और वो ऐसा क्यों होता है वो भी हम देखेंगे। Silk जो है ना, ये हमें मिलते हैं सिल्क वॉर्म से, जिसे हम कैटरपिलर भी कहते हैं। Silk fibres are also animal fibres. Silk worms spin the silk fibres. Silk fibres क्या होते हैं? एनिमल फाइबर्स होते हैं, क्योंकि ये एनिमल से मिलते हैं। कौन से एनिमल से मिलते हैं? सिल्क वॉर्म से। ठीक है, सिल्क वॉर्म ही हमें silk फाइबर्स देते हैं या बनाते हैं। अब क्योंकि ये silk फाइबर्स सिल्क वॉर्म से ऑब्टेन हो रहे हैं, तो फर्स्ट स्टेप क्या होगा silk बनाने के लिए? इनकी रियरिंग करना, सिल्क वॉर्म की रियरिंग करना, जिसे हम पालन पोषण भी कहते हैं। ठीक है, the rearing of silkworm for obtaining silk fibre is known as sericulture. इस प्रोसेस को हम सेरिकल्चर कहते हैं। सबसे पहले हमने देखा कि silk फाइबर जो है वो एनिमल फाइबर है। दूसरा हमने देखा कि सिल्क वॉर्म से ही हमें silk फाइबर मिलते हैं। तीसरा देखा कि इसकी रियरिंग का जो प्रोसेस होता है उसी को हम सेरिकल्चर कहते हैं। नाउ डिफरेंट डिफरेंट टाइप के silk होते हैं हमारी मार्केट में। वो ऐसा इसलिए क्योंकि डिफरेंट सिल्क मॉथ से हमें silk मिलता है। ठीक है, अलग अलग तरह के सिल्क वॉर्म होते हैं हमारी सराउंडिंग में, जिससे कि हमें silk फाइबर मिलते हैं। तो उससे ये हम पढ़ेंगे कि किस तरह हमें silk फाइबर मिलते हैं। तो उससे पहले हम हमें देखना चाहिए कि सिल्क मॉथ या जिसे सिल्क वॉर्म कहते हैं, इसका लाइफ प्रोसेस होता क्या है, किस तरह से इसकी लाइफ में चेंजेस आते हैं, क्या इनकी लाइफ में स्टेजेस होते हैं। ठीक है, जिस जिसके बाद हमें silk मिलता है। तो यही हम पढ़ने वाले हैं। I will first show you in the paper. ठीक है, ये पेपर पे मैं आपको ना पूरा एक्सप्लेन करूँगी, उसके बाद ही हम ये सारा रीड करेंगे, क्योंकि थोड़ा सा कॉम्प्लेक्स प्रोसेस है, इसलिए आप पहले यहाँ पे देख लो। जब आप फर्स्ट टाइम रीड करोगे तो आपको डिफ़िकल्ट लगेगा, लेकिन उसके बाद अगर आप दोबारा देखोगे तो आपको ये बिल्कुल ईजी लगेगा। ठीक है, होता क्या है, फीमेल सिल्क मॉथ होती है ना, वो ले करती है एग्स।
ऑन मलबरी लीव्स, ठीक है, मलबरी लीव्स पर एग्स ले किए silk moth ने, फीमेल जो होती है। एग्स ले करने के बाद क्या होता है, जो ये एग्स होते हैं ना, ये कुछ टाइम बाद किसमें कन्वर्ट हो जाते हैं, सिल्क वॉर्म में। मतलब इन एग्स में से क्या निकलता है, हैच होता है सिल्क वॉर्म, जिसे हम कैटरपिलर भी कहते हैं और हम लार्वा या लार्वे भी कहते हैं। इसके बाद क्या होता है कि जब ये सिल्क वॉर्म या कैटरपिलर थोड़ा सा बड़ा हो जाता है, थोड़ा ग्रो हो जाता है और तैयार हो जाता है प्यूपा स्टेज में एंटर होने के लिए, ठीक है, अभी मैं बताऊंगी कि ये प्यूपा स्टेज क्या होती है। प्यूपा स्टेज में एंटर होने के लिए जब रेडी होता है तो उससे पहले ही क्या करता है, ऐसे करके ना मूवमेंट स्टार्ट कर देता है, एट, एट की फॉर्म में, इस तरह, ठीक है। अपना हेड जो है ना, अपना सिर ऐसे ऐसे से घुमाता रहता है, ठीक है, और इतना ऐसे घुमाता है कि फिर धीरे धीरे ये पूरी कवरिंग जो ऐसे मतलब करते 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 ऐसे पूरा अपने आसपास ऐसे silk फाइबर्स ऑब्टेन कर लेता है, जिसे हम कव-, Cocoon भी कहते हैं। इस कवरिंग को हम कहते हैं Cocoon, ठीक है। ये क्या होती है, कवरिंग होती है। और ये कवरिंग बनाने से पहले क्या करता है, अपने आसपास ना नेट भी बना लेता है, ऐसा नेट फॉर्म कर लेता है एक, बिल्कुल अपने आप को प्रोटेक्ट करने के लिए, ताकि ये नेट इसे होल्ड कर पाए। ओके, इतना समझ आ गया। और जो ये Cocoon होता है ना, यही रॉ मटेरियल होता है आगे silk fibre का, मतलब कि इसी Cocoon से हमें silk fibres ऑब्टेन होते हैं, ठीक है। और ये जो कवरिंग होती है ना Cocoon, ये silk moth को अपने अंदर ही रख लेती है, मतलब silk moth जो है ना इसी के अंदर कैद हो जाता है एक तरह, एक तरह से। और ये इसके आसपास इतना मतलब ये ऐसे मूवमेंट करती है कि खुद जो है सिल्क वॉर्म अंदर ही रह जाए और कवरिंग बिल्कुल बाहर से एकदम पूरा कवर कर दे, आसपास से चारों तरफ से ये कवर हो जाता है सिल्क वॉर्म इसके अंदर, ठीक है। और इसी स्टेज को हम कहते हैं, ये मतलब जो Cocoon, अ, सॉरी जो silk moth होता है, इसकी सिल्क वॉर्म की इस स्टेज को हम प्यूपा स्टेज कहते हैं, जिसमें सिल्क वॉर्म अंदर होता है और Cocoon की बिल्कुल कवरिंग इसे बाहर ऐसे घेरे होती है, ऐसे ओवल शेप में बन जाता है ये। मैं इसकी वीडियो भी आपको मतलब डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी ताकि आप लाइव देख पाओ कि किस तरह से एग से हमें Cocoon मिलता है। और अगर हम इस Cocoon की प्रोसेसिंग ना करें silk फाइबर्स ऑब्टेन करने के लिए तो क्या होता है, इससे हमें further silk moth, adult silk moth मिल जाता है। ठीक है, पहले तो डेवलपमेंट होती है, मतलब इस Cocoon के अंदर जो होता है silk moth उसमें डेवलपमेंट होती है और फिर हमें silk moth मिल जाता है। ठीक है, यहाँ पे हम देख सकते हैं ये ऐसा Cocoon है जिसमें सिल्क वॉर्म जो है इसे डेवलप हो रहा है। ठीक है, Cocoon with developing silk moth. और अगर ये एडल्ट होगा, जब एडल्ट हो जाएगा तो ये फर्दर एग्स ले करेगा। इस तरह से ये साइकिल जो है चलती रहती है। ठीक है, अब हम देख लेते हैं इसकी एक्सप्लेनेशन NCERT बुक में। The female silk moth lays eggs from which hatch larvae which are called caterpillars और silkworm. ठीक है, फीमेल silk moth एग ले करता है जिससे हम बाद में, जिससे बाद में हैच होके कैटरपिलर या सिल्क वॉर्म निकलता है। They grow in size and when the caterpillar is ready to enter the next stage of its life history called pupa, it first weaves a net to hold itself. मैं पहले ही बता चुकी हूँ कि कैटरपिलर जब प्यूपा स्टेज में एंटर होने वाला होता है तो अपने आसपास एक नेट बना लेता है अपने आप को होल्ड करने के लिए। Then it swings its head from side to side in the form of a figure of eight. उसके बाद अपना हेड जो है मूव करता है, झूलता है इस तरह से उसका हेड ऐसे एट की फॉर्म में। और इस मूवमेंट के दौरान, during this movements of the head the caterpillar secretes fibre made of a protein. ठीक है, प्रोटीन से बना फाइबर जो है सिक्रीट करता है ये कैटरपिलर, जब ऐसे ऐसे एट की फॉर्म में ऐसे अपना हेड हिला रहा होता है या अपना मूवमेंट कर रहा होता है, उस टाइम पे सिक्रीट करता है fibre. Which hardens on exposure to air and become silk fibre. मतलब कि वो जो है प्रोटीन जो ऐसे मूवमेंट के दौरान उसने सिक्रीट किया था वो प्रोटीन जो है हार्ड हो जाता है, सख्त हो जाता है जब वो एयर के कॉन्टैक्ट में आता है। ठीक है, soon the caterpillar completely cover itself by silk fibre and turns into pupa. कुछ टाइम बाद वो इतना, इतनी ज़्यादा मूवमेंट होती है, इतने ज़्यादा फाइबर सिक्रीट हो चुके होते हैं प्रोटीन के, और जो फर्दर silk Fibre बनते हैं वो फाइबर्स इतने ज़्यादा हो चुके होते हैं कि वो प्यूपा जो है ना बिल्कुल ढक जाता है उसके अंदर, उसके अंदर ही कवर हो जाता है, बिल्कुल आसपास फाइबर्स की कवरिंग हो जाती है और बीच में वो खुद होता है। This covering is known as Cocoon. इस कवरिंग को ही हम Cocoon कहते हैं। The further development of pupa into moth continues inside the Cocoon. Further pupa की डेवलप, डेवलपमेंट होती है एडल्ट मॉथ में इसी Cocoon के अंदर। Silk fibres are used for weaving silk cloth. ठीक है, मतलब silk क्लॉथ वीव करने के लिए ये silk फाइबर्स यूज़ होते हैं।
और ये इतने ज़्यादा स्ट्रॉन्ग होते हैं silk फाइबर्स या SILK यार्न जो होता है इसका कि आप सोच भी नहीं सकते, ये एक स्टील के थ्रेड के मुकाबले मतलब इतना ज़्यादा ही स्ट्रॉन्ग होता है ये, ठीक है। उससे कंपेयर किया जा सकता है SILK के यार्न को थ्रेड ऑफ स्टील के साथ। The silk yarn और thread is obtained from the cocoon of the silk moth. There are variety of silk moths which look very different from one another and the silk yarn that they yield is different in texture. वो कह रहे हैं कि SILK यार्न जो है हमें silk moth से मिलता है, ये हमें पता है। अब डिफरेंट डिफरेंट टाइप के silk moth होते हैं और वो डिफरेंट टाइप के SILK यार्न या थ्रेड हमें देते हैं, ठीक है, जिसकी वजह से हमें डिफरेंट टाइप के SILK के फैब्रिक मिलते हैं। कुछ जो होते हैं स्मूथ होते हैं, कुछ शाइनी होते हैं, कुछ कोर्स मतलब थोड़े से जैसे आ, कह सकते हो आप कैड़े, ठीक है, मतलब ऐसे होते हैं। और इसके नाम भी दिए हुए हैं कुछ कुछ SILK के, for example tussar silk, muga silk, kosa silk, ठीक है, ये अलग अलग Cocoon से मिलते हैं हमें, जो डिफरेंट डिफरेंट टाइप के मॉथ जो है इसे स्पन करते हैं। The most common silk moth is the mulberry silk moth. Mulberry silk moth हम पहले भी कर चुके हैं ये डिस्कस कि मलबरी लीव्स पर डिपेंडेंट होते हैं, ठीक है, वो मलबरी लीव्स खाते हैं, ऐसे ऐसे silk moth होते हैं। दस और दूसरे टाइप के क्या बताए थे, कैस्टर silk moth, जो कैस्टर लीव्स पर डिपेंडेंट होते हैं। The silk fibre from the cocoon of the this moth is soft, lustrous and elastic. जो मलबरी silk moth से जो हमें silk फाइबर्स मिलते हैं ना, वो बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट होते हैं, लस्ट्रस मतलब शाइनी एकदम, और इलास्टिक होते हैं, ठीक है, और डाई किए जा सकते हैं इन ब्यूटीफुल कलर्स। सेरीकल्चर और, और कल्चर ऑफ सिल्कवर्म जो है बहुत ही पुराना ऑक्यूपेशन है हमारे इंडिया में, मतलब बहुत ही टाइम से इसे हम यूज़ कर रहे हैं, ठीक है। हमारे इंडिया में बहुत ही टाइम पहले से SILK जो है वो ग्रो किया या प्रोड्यूस किया जा रहा है कमर्शियल स्केल पर, बहुत बड़े स्केल पर। अब ये कुछ एक्टिविटी दिए हैं, इनमें कुछ खास नहीं दिया है, इसमें बस ये दिया है कि टेलर के पास जाके आप अलग-अलग तरह के SILK के पीसेस लेके उसे अपनी कॉपी में या वैसे उसमें पेस्ट कर सकते हो। ये इंटरेस्टिंग टास्क हो सकता है आपके लिए कि आप अलग-अलग टाइप के SILK देखना चाहते हो तो आप अपनी कॉपी में पेस्ट करो। और दूसरा एक एक्टिविटी दी है कि आपको, अ, ये बताने के लिए कि जो अभी हमने पढ़े ये सारे नेचुरल SILK थे, क्योंकि ये हमें एनिमल या नेचुरल और नेचुरल ऑर्गेनिज्म से हमें मिल रहे हैं, ठीक है, ऑर्गेनिज्म से मिल रहे हैं इसलिए नेचुरल है ये। लेकिन इसके अलावा कुछ SILK ऐसे भी हैं जो मैन मेड होते हैं, मतलब आर्टिफिशियल या सिंथेटिक भी होते हैं। तो हमें अगर डिफ्रेंशिएट करना है नेचुरल और सिंथेटिक फाइबर में या थ्रेड में, तो हम किस तरह करेंगे, उसको जला के देख लेंगे। अगर ऐसे, अ, स्मेल आ रही है जलने की उस थ्रेड में से, तो मतलब वो आर्टिफिशियल है, क्योंकि आर्टिफिशियल जो होते हैं ना वो केमिकल से बनते हैं, मैन मेड होते हैं केमिकल से बनते हैं, जैसे कि कोल हो गया, पेट्रोलियम हो गया, तो इस वजह से उसमें से स्मेल आती है।
उसके बाद हम देखेंगे एक और एक्टिविटी उन्होंने कही है कि आप इसके स्टेजेस जो हैं बहुत ही इंपॉर्टेंट है, बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है ये, तो आप अच्छे से लर्न करो और इसकी एक तरह से आप फ़ोटोकॉपी करा के पेस्ट करके इसको पज़ल की फॉर्म में आप देख सकते हो कि आप इसको सॉल्व कर पा रहे हो या नहीं, मतलब इसको ठीक से अरेंज कर पा रहे हो इसके स्टेजेस को। ओके, इसके बाद हमने हम पढ़ना है कि Cocoon से हमें किस तरह से silk मिलता है। बस इतना सा रह गया, उसके बाद चैप्टर फिनिश है आपका। ठीक है। For obtaining silk, moths are reared and their cocoons are collected to get silk thread. हमें silk कैसे मिलता है? मॉथ जो है हमने रियर कर लिए, मतलब पाल लिए, ठीक है, पालन पोषण कर लिया उनका, उसके बाद हमें उसके Cocoon भी मिल गए। ये प्रोसेस उन्होंने खुद ही किया, मॉथ ने Cocoon बनाया अपने आसपास। और फर्दर Cocoon को क्या करते हैं हम, ये हम पढ़ेंगे कि Cocoon से कैसे हमें silk थ्रेड मिलता है। अब अगर हमें रियरिंग, अगर हमें इसे खुद पालना है, कल्चर करना है, तो हम कैसे करेंगे? Silk moth जो है ना, ये मलबरी के जो ट्री होते हैं ना, वहाँ पे अपने एग्स जो है ले करते हैं, ठीक है, अपने अंडे देते हैं एक टाइम पर। और हम क्या करेंगे, इन एग्स को ना स्टोर कर लेंगे, इन अंडों को किसी स्ट्रिप्स ऑफ क्लॉथ पर या पेपर पर, किसी पेपर पर रख लेंगे या कपड़े पर रख लेंगे और सोल्ड कर देंगे। सोल्ड होते हैं ये ऐसे स्टोर होके, कई बार सोल्ड भी किए जाते हैं सिल्क वॉर्म फार्मर्स को, ठीक है। जो फार्मर्स इसकी रियरिंग करते हैं ना, वो जाके ये ख़रीदते भी हैं इन्हें मार्केट से, जिनको स्टोर किया होता है, जिन लोगों ने इन एग्स को स्टोर किया होता है। The farmers keep eggs under hygienic conditions and under suitable conditions of temperature and humidity. इनको कुछ पर्टिकुलर टेम्परेचर और ह्यूमिडिटी रिक्वायर्ड होती है, उसी कंडीशंस में फार्मर इन्हें रखते हैं, ठीक है। And the eggs are warm to a suitable temperature for the larvae to hatch from eggs. और इन एग्स को उस टेम्परेचर पर रखा जाता है ताकि ये हैच हो जाए, मतलब उसमें से निकल जाए, <clears throat> मतलब जो लार्वे होता है वो उस एग में से निकल जाए। और ये तब किया जाता है कि जब मलबरी की लीव्स अवेलेबल हों, क्योंकि लार्वे अगर बाहर निकलेगा तो उसको खाना चाहिए होगा, तो वो उनका खाना क्या होता है, ये मलबरी लीव्स ही उनका खाना होती हैं, ठीक है। The larvae called caterpillars और silkworm eat day and night and increase enormously in size. ये जो लार्वे होते हैं ये इसको खाते हैं मलबरी लीव्स को और धीरे धीरे ग्रो करते रहते हैं। आप इसमें देख सकते हो।
ये लीफ मलबरी की और ये फीमेल silk moth है जिसने एग्स दिए हुए हैं और ये जो लार्वे है ये इन मलबरी मलबरी लीव्स पर डिपेंड कर रहा है अपने खाने के लिए, ठीक है। इन्हीं इन्हीं को ये खा रहा है, इन लीव्स को। मैं आपको वीडियो भी दूंगी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, आप डिटेल में देख पाओगे कि किस तरह एग्स दिए, कैसे वो मलबरी लीव्स खा रहे हैं, आप देख पाओगे इन कैटरपिलर को। और फर्दर इनसे Cocoon बनता है, मतलब ये आसपास अपने Cocoon बना लेते हैं जो सिल्क वॉर्म होते हैं। कुछ दिन बाद क्या होता है, ये लार्वे जो है ना खाना खाना एकदम बंद कर देते हैं, मतलब कि आ, कुछ आ, कुछ टाइम तक खाते हैं और फिर बंद कर देते हैं। तो इनको क्या करते हैं हम बैम्बू ट्रेज में बैम्बू ट्रेज में हम रख देते हैं, और ऐसी बैम्बू ट्रेज जिसमें हम थोड़े से चॉप्ड मलबरी लीव्स भी रख देते हैं उनको, उनके लिए मतलब खाने, एक खाने के तौर पे उनके लिए हम मलबरी लीव्स उस बॉक्स में रख देते हैं। और 25 से 30 दिन बाद वो खाना बंद कर देते हैं और मूव कर लेते हैं एक टाइनी चैम्बर में बैम्बू के, ठीक है, ताकि वो Cocoon स्पिन कर पाए, अपने आसपास Cocoon बना पाए। स्मॉल, और जब ये Cocoon बनता है ना, इससे पहले वो अपने आसपास नेट भी बनाते हैं, पहले भी हम डिस्कस कर चुके हैं। और स्मॉल रैक्स और ट्विग्स में भी provided in the trays to which cocoons get attached. In trays में ना टहनी सी मतलब रख देते हैं ताकि उससे अटैच हो जाए ये Cocoon. The caterpillar और silkworm spins the cocoon inside which develops the silk moth. In cocoons के अंदर ही ये सिल्क वॉर्म या कैटरपिलर डेवलप हो जाता है, किसमें, silk moth में, ठीक है, इससे इससे ये बनता है। A pile of cocoons is used for obtaining silk fibres. मतलब अब ये cocoons हमें मिल गए, इन Cocoon से हमें किस तरह silk के थ्रेड या silk के फाइबर्स मिलते हैं, मतलब किस तरह प्रोसेसिंग होती है इस silk की। बहुत सारे cocoons को क्या किया जाता है, बॉयल किया जाता है। The cocoons are kept under the sun और बॉइल्ड और एक्सपोज टू स्टीम। और ये बॉइलिंग का प्रोसेस या फिर सन के अंडर रखने का प्रोसेस इसलिए होता है ताकि इसको हीट मिले और जो कुकू जो silk फाइबर्स होते हैं ना अटैच्ड सिल्क वॉर्म से, वो अलग हो जाए, सेपरेट आउट हो जाए, ये silk फाइबर्स सेपरेट हो जाए सिल्क वॉर्म से। The process of taking out thread from the cocoon for use as silk is called reeling the silk. अब Cocoon से हमें जो ये silk फाइबर्स मिल रहे हैं, ठीक है, जो थ्रेड्स मिल रहे हैं इस Cocoon में से हमें, इसी प्रोसेस को हम कहते हैं Reeling the silk. Reeling जो है या तो स्पेशल मशीन्स में भी होती है और जो क्या करता है स्पेशल मशीन क्या करती है अनवाइंड कर देती है, मतलब खोल देती है इन थ्रेड्स को या silk के फाइबर्स को Cocoon में से, ठीक है। Cocoon ऐसे ओवल शेप में होता है और उसमें उस, उसमें से ऐसे फाइबर्स निकालना, इसी प्रोसेस को हम रीलिंग the silk कहते हैं। Silk fibres are then spun into silk threads which are woven into silk cloth by weavers. ये silk फाइबर्स फिर कन्वर्ट कर दिए जाते हैं silk थ्रेड में और ये silk थ्रेड फर्दर वोवन किया जाता है by weavers into silk cloth. Okay, आपका चैप्टर कंप्लीट हो गया है और ये दो टेबल रह गए। इन टेबल में हम देखेंगे क्या लिखा हुआ है। इसमें दिया हुआ है कि हमारे इंडिया में जो है ना वुमेन वुमेन होती हैं जो विमेन, ये सबसे ज़्यादा इन्वॉल्व हैं silk प्रोडक्शन में, ठीक है, बहुत टाइम पहले से ही। ये जो होती हैं ये क्या करती हैं, रियरिंग करती हैं, मतलब पालन पोषण करते हैं सिल्क वॉर्म्स का। फिर इस Cocoon में से जो फाइबर्स निकालने का प्रोसेस है जिसे हम रीलिंग ऑफ silk कहते हैं, ठीक है, ये भी करते हैं। उसके बाद इन रॉ silk को फैब्रिक में कन्वर्ट करते हैं, ठीक है, ये काम है silk प्रोडक्शन में, ये ये काम होते हैं। और जो चाइना है ना ये लीड करता है वर्ल्ड में silk प्रोडक्शन में, मतलब silk की प्रोडक्शन चाइना में सबसे ज़्यादा स्केल पर होती है। इंडिया भी उन काफ़ी कंट्रीज़ में से एक है, काफ़ी टॉप कंट्रीज़ में से है जो silk की प्रोडक्शन करते हैं। अब इसमें बताया हुआ है कि किस तरह से silk की खोज खोज हुई या डिस्कवरी हुई, ठीक है, किस तरह से silk डिस्कवर हुआ। इसमें क्या है कि चाइना में है ना, सबसे पहले चाइना में डिस्कवर हुआ, बहुत टाइम पहले, बहुत टाइम पहले। क्या हुआ था, रानी थी सी लियोंग ची, इन्होंने ना राजा को कहा, ह्यूएंग टी जिनका नाम था, उनको कहा कि आप ना पता लगाओ कि मलबरी ट्रीज़ के जो लीव्स हैं ना वो डैमेज क्यों हो रहे हैं, क्या रीज़न है, क्यों ये डैमेज हो रहे हैं। तो क्योंकि उन्होंने ना नोटिस किया था कि वाइट वॉर्म्स को मलबरी लीव्स को खाते हुए, ठीक है, तो उन्होंने ये भी नोटिस किया कि स्पाइनी ना मतलब स्पिन कर रहे हैं शाइनी कोकून्स अराउंड देम, मतलब जो ये वाइट वॉर्म्स हैं ना ये अपने आसपास कोकून्स डेवलप कर रहे हैं। और एक बार एक्सीडेंट भी हुआ, एक्सीडेंटली ना, सॉरी एक्सीडेंट नहीं हुआ, मतलब एक्सीडेंटली अचानक से Cocoon जो है वो गिर गया था चाय के कप में, ठीक है, और जैसे ही चाय के कप में गिरा तो वो जो डेलिकेट थ्रेड्स थे, बहुत ही डेलिकेट होते हैं होते हैं जो silk के होते हैं, तो ये सेपरेट आउट हो गए, एकदम गरम गरम चाय में गिरे तो ये Cocoon से जो फाइबर थे ये सेपरेट हो गए एकदम। तो तब पता चला कि अच्छा ये जो सिल्क वॉर्म होते हैं ये silk की डिस्कवरी, मतलब silk जो है प्रोड्यू प्रोड्यूस करते हैं, ठीक है, प्रोडक्शन का पता चल गया।
उन लोगों को, चाइना चाइनीज़ लोगों को पता चल गया कि सिल्क वॉर्म जो है silk प्रोड्यूस कर सकते हैं और इस तरह silk इंडस्ट्री जो है बिगिन हो गई चाइना में। और ये बहुत ही सालों तक ये एक क्लोजली गार्डेड सीक्रेट रखा गया, मतलब बिल्कुल एक तरह से सीक्रेट था, किसी को भी नहीं पता था कि किस तरह से silk बनता है। लेटर ऑन जब ट्रेडर्स या ट्रेवलर्स यहाँ से जाते थे तो उन्होंने उनको पता चला कि किस तरह silk जो है बनता है। और एक बहुत फेमस रूट भी है जो जिसे हम SILK रूट भी।